राम राम जी आप सबको, आपका अपने चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपको ये दो रंग का डिज़ाइन बना के दिखाऊंगी। आप इसको दो रंग का बना लो, एक रंग का बना लो, या तीन रंग का बना लो, चार रंग का बना लो, कितने रंग लगा लो। जैसे ये बार बार लगा ले, ये लगा रखा पिंक, डार्क पिंक, आगे कोई बची हुई ऊन है जो सी ऊन ज़्यादा उसका बॉर्डर बना लिया, उसको बार बार बना लो। जैसे ये लाइट पिंक बार बार बना ली, इसमें पहले ये डाल लिया, फिर आगे कोई थोड़ी ऊन है उसका रंग डाल लिया। बिल्कुल आसान डिज़ाइन है ये। बॉर्डर बना के पहले हम यहाँ शुरू में एक सिलाई अगर आपने सीधी उतारनी तो सीधी उतार लो। ये जैसे उल्टे सीधे का बॉर्डर है, इसमें सीधी भी ना उतारो तो भी इस तरह ये हमारी सीधी साइड है तो उल्टी साइड से शुरू करेंगे हम। अगर और कोई बॉर्डर बना रखा है तो पहले एक सिलाई आप सीधी उतार के वो सिलाई हमारी एक ही बार बनेगी, फिर उल्टी साइड से हमने डिज़ाइन शुरू करना है। अब उल्टी साइड आ गए हमें, पहली सिलाई है डिज़ाइन की और उल्टी सिलाई है, ये उल्टी में शुरू कर रहे हैं डिज़ाइन। सारे फंदे हमें ऐसे ये दूसरा कलर लगा के सारे फंदे उल्टे बना लेंगे। अगर आपने इसी का शुरू में करना है तो इसी का भी कर सकते हो आप, इसी का डिज़ाइन शुरू करना है शुरू में तो वो भी बना सकते हो आप। दो दो फंदे का एक डिज़ाइन बनेगा ये, और मैं दो रंग लगा रही हूँ, एक डिज़ाइन चार सिलाई का बनेगा। सारे फंदे उल्टे बना दिए, पहली सिलाई थी ये, उल्टी सिलाई थी। अब आगे दूसरी सिलाई, सीधी सिलाई। अब दूसरी सिलाई में हमने किस तरह बनाना है, एक फंदा सिलाई के लिए ये फंदा मैं सीधा रख रही हूँ, आप इसको उल्टा बनाओ, स्लिप करो, जिस तरह भी करो वो आपकी मर्जी है। मैं इसको सीधा बना रही हूँ। एक फंदा ये सीधा बना लिया, ये हमारा डिज़ाइन से अलग है। आगे हमारे डिज़ाइन के फंदे शुरू करेंगे। अब डिज़ाइन का फंदा शुरू कर रही हूँ। ये एक फंदा ये उल्टा बना लिया, फिर पीछे धागा करके ये फंदा सीधा बनाएंगे हमें, यहाँ से नहीं बनाएंगे, ऐसे एक दो, ये दो दो होल छोड़ के नीचे से बनाएंगे हम। ये एक दो, ये दो छोड़ के यहाँ से बनाएंगे, यहाँ से ऐसे लंबा धागा निकाल लेंगे, थोड़ा सा लंबा कर लेंगे। ये ये फंदा हो गया हमारा, फंदा बढ़ गया ये। फिर ये फंदा में ऐसे स्लिप कर लेंगे। अब ये डिज़ाइन है, दो फंदे के हमने तीन फंदे बना लिए। ये फंदा हमने जो बढ़ा रखा है इसको उल्टी सिलाई में घटा देंगे।
फिर आगे अपनी तरफ़ धागा करके एक फंदा उल्टा, पीछे धागा करके अब देखो एक, दो दो छोड़ के या तीसरी, तीसरे होल में तो एक फंदा निकाल लेंगे, थोड़ा सा लंबा रख लेंगे ये फंदा, फिर ये फंदा स्लिप कर लिया। फिर अपनी तरफ़ धागा करके एक फंदा उल्टा, पीछे धागा करके एक, दो, तीसरे होल में से लंबा फंदा निकाल लिया, फिर ये फंदा हमने ऐसे छोड़ दिया। बस यही डिज़ाइन है दो फंदे का, यही दो फंदे हम बार बार बना रहे हैं। एक फंदा उल्टा, पीछे धागा करके यहाँ एक, दो, तीसरे होल में से एक लंबा फंदा निकाल के ये फंदा हमने ऐसे स्लिप कर लिया। अब ये पूरी सिलाई को हम इस तरह उतार लेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा नीचे से लंबा फंदा निकाल के ये स्लिप कर लिया, एक उल्टा, एक फंदा नीचे से लंबा फंदा निकाल लेंगे और ये फंदा हमने ऐसे स्लिप कर लिया, एक उल्टा, एक फंदा नीचे से निकाल के ये स्लिप कर लिया, एक उल्टा, एक नीचे से निकाल के स्लिप कर लिया। अब ये दूसरी सिलाई है, सीधी सिलाई है। फिर एक फंदा उल्टा आ गया, लास्ट में ये एक फंदा उल्टा आ गया। ये फंदा हमने ज़्यादा डालना पड़ा है, एक फंदा। अब ये डिजाइन पूरा हो गया। अब एक उल्टा कर दिया और ये जो कोने वाला है इसको हम ऐसे सीधा बना देंगे। इस तरफ भी हमने कोने पे सीधा बना लिया, इस तरफ भी दोनों फंदे, ये फंदे हमने सिलाई के लिए रख लिए। अब डिजाइन को सेट करने के लिए एक फंदा ज़्यादा डालना पड़ेगा। डिज़ाइन तो हमारा यहाँ तक सेट हो गया, एक उल्टा बना दिया था, फिर एक फंदा हमने नीचे से बना दिया था जो हमने शुरुआत में बनाया था, एक उल्टा, फिर एक डिज़ाइन का हो गया, फिर लास्ट में एक उल्टा बना के फिर एक सीधा हो गया। अब आगे तीसरी सिलाई, सीधी सिलाई। अब तीसरी सिलाई में हमने किस तरह बनाना है, ये फंदा जो हमने कोने वाला सिलाई के लिए था ये बना लिया हमने उल्टा। अब आगे ये फंदा उल्टा बनाया था हमने, ये भी हम ऐसे उल्टा बना देंगे उल्टी सिलाई में ये। अब ये आगे दो फंदे ये नीचे से निकाला था और ये हमने स्लिप कराया था, ये वो फंदा है जो स्लिप कराया था, ये वो फंदा है क्या।
अब इस फंदे को जो स्लिप कराया था उसको हम सीधा बना देंगे। एक फंदा सीधा बना दिया अपनी तरफ धागा करके, फिर ये जो नीचे से निकाला था ये फंदा और जो ये फंदा हमने उल्टा बनाया था, देखो पीछे से उल्टा बनाया हुआ है, और ये फंदा जो नीचे से निकाला था ये फंदा निकाला हमने इस फंदे के नीचे से था, जो ये सीधा बना दिया। ये फंदा जो नीचे से निकाला था जिस फंदे के जो हमने स्लिप कराया था वो फंदा हमने सीधा बना दिया उल्टी सिलाई में। फिर अपनी तरफ धागा करके जो फंदा नीचे से निकाला था ये है, और जो ये फंदा हमने उल्टा बनाया था इसके साथ हमने दो का एक कर दिया। अब पूरी सिलाई इस तरह बनेगी, एक फंदा सीधा, एक फंदा, दो फंदे का एक बना देंगे अपनी तरफ करके, एक उल्टा आ गया ये। अब ये फंदा सीधा, फिर अपनी तरफ धागा करके ये नीचे से लूप निकाल रखा, जो फंदा निकाल रखा आगे वाले फंदे के साथ दो का एक कर दिया। फिर जो हमने स्लिप कराया था वो फंदा सीधा बना दिया। फिर जो उल्टा बनाया था उस फंदे के साथ हमने दो का एक कर दिया। एक फंदा सीधा, फिर दो का एक उल्टा, फिर एक सीधा। अब ये फंदे एक सीधा आ गया, एक उल्टा आ गया, एक सीधा एक उल्टा, एक सीधा, फिर ये दो का एक, फिर एक सीधा, फिर दो का एक, फिर एक फंदा सीधा, फिर दो का एक, फिर एक सीधा, दो का एक, एक सीधा, फिर दो का एक, फिर एक फंदा सीधा, फिर दो का एक, एक सीधा, फिर दो का एक, एक सीधा, फिर दो का एक। अब ये तीसरी सिलाई पूरी सिलाई इस तरह उतर जाएगी। फिर ये दो का एक आ गया, ये दो का एक हो गया। अब फिर जो उल्टा फंदा था यहाँ कोने पे हमने ये सीधा बना था, ये उल्टा बनाया था, उल्टे फंदे के साथ दो का एक कर दिया। जो हमने स्लिप कराया था वो फंदा हमने सीधा बना दिया उल्टी साइड से। अब ये फंदा भी ऐसे सीधा हो गया। अब ये तीन सिलाई हो गई। अब आ गई चौथी सिलाई, सीधी सिलाई। अब ये सिलाई हम सारे फंदे ऐसे सीधे बना देंगे। बिल्कुल आसान डिजाइन है, जो बहन पहली बार बनाएगी वो भी बना लेगी इस डिज़ाइन को। अगर आपको मेरा डिज़ाइन पसंद आए और बताने का तरीका पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना।
अब ये चार सिलाई होगी। चार सिलाई का एक डिजाइन है हमारा। अब आगे फिर हम ये दूसरा रंग लगाएंगे, बनाएंगे इसी तरह जो ये चार सिलाई बनाई है, बस रंग रंग बदल दिया हमने। डिजाइन चार सिलाई का ही ये दो रंग लगा के आठ सिलाई में पूरा करेंगे हम इसको। तीन लगाएंगे तो बारह रंग, बारह सिलाई बनेंगे फिर। है चार ही सिलाई, इसी तरह चार सिलाई बार बार बनाते रहेंगे, रंग बदल देंगे बस। एक बार फिर मैं दूसरा रंग और लगा के दिखा दूँ आपको। अब ये रंग लगा के उल्टी सिलाई है ये, अगले डिजाइन की पहली सिलाई है, बस रंग रंग बदल रही हूँ मैं, इसी तरह बना के दिखाऊंगी। अब ये सिलाई पूरी मैं सारे फंदे उल्टे बना लूँ। अब सीधी सिलाई आ गई। सीधी सिलाई में किस तरह बनेगा, एक फंदा हमने ये सिलाई के लिए रखा था, ये सीधा बना दिया। फिर अपनी तरफ धागा करके अब डिजाइन शुरू करेंगे। एक फंदा उल्टा, पीछे धागा करके एक दो यहाँ तीसरे होल में से एक लंबा फंदा निकाल लेंगे ऐसे, फिर ये फंदा स्लिप कर लेंगे। आगे हम उल्टी सिलाई में जो ये उल्टा फंदा बनाया है, इस फंदे के साथ इस फंदे को जो नीचे से निकाला है इसके साथ हम दो का एक कर देंगे। जो ये फंदा हम स्लिप कर रहे हैं इसको हम सीधा बना देंगे उल्टी साइड से। उल्टी साइड से ये फंदा सीधा हो जाएगा। वैसे यही दो फंदे बनाएंगे, दो के हम तीन बना देंगे, एक उल्टा, एक फंदा नीचे से निकाल लेंगे लंबा, फिर एक को स्लिप कर देंगे। जो हम स्लिप कर रहे हैं उसको हमें उल्टी साइड से सीधा बना देंगे। इस तरफ हमारा उल्टा हुएगा फिर ये फंदा। फिर अपनी तरफ धागा करके एक उल्टा, पीछे धागा करके यहाँ तीसरे होल में से एक लंबा फंदा निकाल लेंगे, ये फंदा स्लिप कर लेंगे। फिर उल्टा फंदा, फिर तीसरे होल में से एक लंबा फंदा निकाल लेंगे, फिर ये फंदा स्लिप कर देंगे। जो उनसे फंदे के नीचे से निकाल रहे हैं वो फंदा हम स्लिप कर रहे हैं दूसरी सिलाई में। एक उल्टा, एक नीचे से फंदा निकाल लिया, फिर ये फंदा स्लिप कर लिया। एक फंदा उल्टा, एक नीचे से फंदा निकाल लिया, फिर ये फंदा स्लिप कर लिया। अब ये एक बार मैं सिलाई पूरी उतार लूँ फिर दिखाऊंगी आपको। अब ये लास्ट में एक फंदा उल्टा और ये फंदा सिलाई वाला सीधा। अब जो उल्टा फंदा है ये फंदा हमें देखो ये सिलाई का है, और जो ये फंदा हमारा उल्टा है ये वाला उधर से उल्टा बना था, इसके साथ पहला फंदा ये हम ऐसे उल्टा बना लेंगे। अब देखो स्लिप हमने ये फंदा कर रखा है, पीछे धागा करके ये, ये फंदा तो हमने सीधा बना दिया। फिर अपनी तरफ धागा करके ये स्लिप किया था जो, ये स्लिप किया था, ये स्लिप किया था सा ये वाला, ये हमने अपनी तरफ से सीधा बना दिया। फिर आगे ये नीचे से निकाल लिया होया, ये उल्टा फंदा था, इसके साथ दो का एक कर दिया। फिर एक फंदा सीधा बना दिया, दो का एक कर दिया, एक सीधा बना दिया, दो का एक कर दिया, फिर एक सीधा, फिर दो का एक, फिर एक सीधा, फिर दो का एक। अब ये पूरी सिलाई उतार लूँ फिर दिखा। अब फिर चौथी सिलाई हम सारे फंदे सीधे बना देंगे। अब ये दो रंग मिला के आठवीं सिलाई होगी, और एक रंग का बनाओ या एक ही सिलाई को, एक ही रंग की सिलाई को गिनो तो चार सिलाई का डिजाइन है। वैसे तो है ये तो चार ही का, ये दो रंग मिला के आठ सिलाई होगी। भाई यही आठ सिलाई हम बार बार बनाए जाएंगे आगे पूरी कोटी में। देखो इस तरह बनेगा ये, डिब्बी ही डिब्बी लग रही है। यूं देखोगे तो टेढ़ी डिब्बी लग रही है, यूं देखोगे तो देखो कैसी लग रही है। Thank you video देखने के लिए।